तो भाई लोग कैसे हो आप सब, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में। आप लोग ये देख के सोच रहे होंगे कि ये मैं क्या कर रहा हूँ। तो भाई यहाँ पर जो है आज से ये हो सकता है कि वीडियो काफ़ी लंबा हो, तो इसको मैं पार्ट बाय जो है अपलोड करूँ। ज़्यादा मिनट का वीडियो नहीं बनाऊँगा, कम कम मिनट का पार्ट बाय वीडियोस बनाऊँ। और ये जो है पहला पार्ट है और इसमें जो है हम बनाने जा रहे हैं एक home made android projecter, और जिसके लिए जो है कुछ रिक्वायरमेंट क्या-क्या चाहिए वो सारा चीज़ जो है मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, और उस, उसको जो है कैसे अरेंज करना है। जो भी प्रोडक्ट आपको यहाँ पर दिखाई देंगे वो अगर ऑनलाइन में अवेलेबल है तो सारे प्रोडक्ट का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहाँ से जो है आप चेक करके चेक कर सकते हैं उस प्रोडक्ट को, ठीक है। और जो मैं घर में बनाया हूँ वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो ये हमारा लाइट सोर्स है जो कि एक 50 वाट का एलईडी लाइट है। ये अमेज़ोन पे अवेलेबल है, तो इसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। और ये एक हीट सिंक, एक कूलिंग फ़ैन जो कि हमारे लाइट को ठंडा करने के लिए, ठीक है। और ये जो है रिफ्लेक्शन मिरर जो है, आ, एक बार फोकस कर देता हूँ, तो ये एक रिफ्लेक्शन मिरर है जिसको मैंने खुद बनाया है मिरर को कट करके। तो कुछ इस तरह का रिफ्लेक्शन मिरर आपको चाहिए। और अंदर में आप देख सकते हैं कि ये जो है एक एलईडी 50 वाट का जो डायरेक्ट एसी है, यानी कि आपको यहाँ पर कोई पावर किट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्ट एसी करंट से जो है इसको चला सकते हैं। और जो हमारा जो एलईडी जब जलता है तो जो हीट जनरेट होता है उसके लिए एक हीट सिंक जो आपको किसी भी कंप्यूटर शॉप में जो है पुराना हीट सिंक जो है मिल जाएगा, उस पर जो है फ़ैन अटैच होता है। आप अगर जनरली अगर बात करें तो आपको जो जैसा कंप्यूटर या पीसी में जो लगता है आपका जो चिप लगता है उसको कूलिंग के लिए लगता है, वो चीज़ ही है हीट सिंक, तो उसको मैंने यूज़ किया है। इस पे जो फ़ैन लगा रहता है वो 12 वोल्ट डीसी का रहता है, आप चाहें तो उसको भी यूज़ कर सकते हैं, मगर उसके लिए जो है एक 12 वोल्ट का आपको पावर सप्लाई की ज़रूरत पड़ेगी। मेरे पास ये जो फ़ैन है ये भी एसी का है, डायरेक्ट करंट से चलता है और काफ़ी बड़ा है, तो इसको मैं यूज़ कर रहा हूँ, मेरे पास है। तो कम से कम बजट में बनाना है, ज़्यादा चीज़ परचेस नहीं करना है, जो चीज़ हम बना सकते हैं उससे हम एडजस्ट करेंगे। तो ये ग्लास को जो है इस शेप में कट करके मैंने इसको जो है एमसिल के मदद से जो है इसको फिक्स किया है और इस तरह का रिफ्लेक्टर बनाया है। अब दोस्तों इसके बाद में ज़रूरत पड़ेगा दो फ्रेजनल लेंस, ठीक है, दो फ्रेजनल लेंस, एक डिस्प्ले, एक पुराना android phone, कोई भी पुराना android phone और उसका डिस्प्ले आपको चाहिए, ठीक है। तो आपके पास अगर कोई android phone है तो उसका डिस्प्ले आप निकाल सकते हैं तो निकालिए, अदरवाइज़ जो है आप किसी भी जो शॉप होता है, जो मोबाइल रिपेयर सेंटर होता है, दुकान होता है, वहाँ से जाके उसी फ़ोन का जो डिस्प्ले है जो चाइना मेड का आता है, कम रे, रेंज में आपको मिल जाएगा चाइना वाला, वो डिस्प्ले लेके उसका जो बैकलाइट जो होता है वो पैनल को निकाल के कुछ इस तरह से आप सेट करके बना सकते हैं, जैसे कि मैंने टेप वगैरह से दे के इसको सेट किया है। और लास्ट बट not least जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है इमेज मैग्नीफायर Projecter Lens, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है। इससे पहले मैंने जो है Projecter बनाया था, home made Projecter, जिस पे मैंने यूज़ किया था एक मैग्नीफाइंग ग्लास, ठीक है। तो इस पे क्या होता है कि आपका इमेज जो है वो साइड कॉर्नर जो है राउंड जो है वो ब्लर हो जाता है। तो आपको जो है ये बहुत ज़रूरी चीज़ है जिससे आपका इमेज जो है, इमेज का साइज़ भी बड़ा होगा और उसके बाद में जो है आपका जो एज वगैरह होता है वो ब्लर नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें हैं आज की वीडियो में। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम हमारा जो लाइट सोर्स है उसका, उसके बारे में मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ और कैसे अरेंज करना है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारा एलईडी लाइट है जिसको मैंने जो है ये जो मिरर का पीस है इसको मैंने जो है जॉइन करके, कट करके जॉइन करके एक रिफ्लेक्टर बनाया है। और उसके बाद में ये LED lamp है 50 वाट का जो डायरेक्ट एसी करंट से चलता है 250 वोल्ट पे, और ये हीट सिंक्स है और इसको जो है कूल करने के लिए ये फ़ैन है। इसके बाद दोस्तों हमको एक, एक और लेंस की ज़रूरत पड़ेगी। ये डी शेप का लेंस है, इसका जो देखेंगे तो पीछे का जो पर्सन है, ठीक है, थोड़ा फोकस कर देता हूँ, तो इसका जो ये साइड है वो फ्लैट है और इस साइड में जो है कर्व है, ऐसा राउंड शेप है। तो ये डी लेंस टाइप का इस तरह का है और इसको जो है हमको इसके सेंटर में फिक्स करना है इस तरह से, ताकि जो हमारा जो, जो इमेज, जो हमारा लाइट है ज़्यादा जो है वो फैलता नहीं है और एक रेंज में जो है, एक जि-, जितना आपका डिस्प्ले है उस रेंज में जो है आपको एक बढ़िया ब्राइटनेस जो है लाइट सोर्स का जो है काम करता है। तो ये चीज़ हमको यूज़ करना है। तो इसको जो है मुझको इसके अंदर में फ़िक्स करना है, उसके बाद में जो है मैं इसको आपको एक बार जला के दिखा दूँगा। तो फ्रेंड यहाँ पर मैंने जो है जो हमारा डी लेंस है उसको मैंने यहाँ पर फिक्स कर दिया है और कुछ इस तरह से हमारा जो रिफ्लेक्टर है ये बना है। अब इसके बाद में दोस्तों इसका जो है मैंने पावर बोर्ड के साथ मैंने कनेक्ट कर दिया है। अब इसको जो है मैं यहाँ से लाइट ऑन करता हूँ और पावर स्विच बोर्ड को ऑन करके देखते हैं इसका लाइटिंग।
तो ये आप देख सकते हैं हमारा जो रिफ्लेक्टर है, जो एलईडी 50 वाट का रिफ्लेक्टर है वो जल चुका है। ये हमारा लाइट सोर्स है, सबसे पहला स्टेप जो ज़रूरी है, सबसे मेन चीज़ जो है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है हमारा लाइट सोर्स हमने रेडी कर दिया है और लाइट सोर्स के ऊपर हमको जो है एक फ्रेजनल लेंस जो है सेट करना है ताकि हमारा जो लाइट है वो एक लेवल में फोकस हो। तो एक मैग्नीफायर लेंस जो मैंने ऑलरेडी काट के सेट करके रखा हुआ है, ये कुछ इस तरह से यहाँ पर फिक्स होगा और यहाँ ये जो लाइट है इसके हिसाब से हमारा जो लाइटनिंग सोर्स लाइट जो है वो आगे की ओर प्रोजेक्ट करेगा, जो कि होगा हमारा प्रोजेक्शन डिस्प्ले में जो इसके बीच में रहेगा और उसके ऊपर जो है फिर एक और फ्रेजनल लेंस रहेगा। तो इस तरह से जो है हमको ये इसको सेटअप करना है। तो पूरा सेटअप जो है किस तरह से मैं कर रहा हूँ, इसका जो सेटअप बॉडी है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों ये मेरा पुराना जो मैंने पहले बनाया था डाई Projecter, तो उसका बॉडी है और फ़िलहाल फिर से जो है नया से काम स्टार्ट करना है और नया Projecter बनाना है। तो इस पे जो है सारी चीज़ को अरेंज करना है। तो सबसे पहले यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ पर मैंने एक मिरर भी सेट किया है। यहाँ हमारा लाइट सोर्स रहेगा यहाँ तक, यहाँ से हमारा एक फ्रेजनल लेंस जो कि लाइट सोर्स के ऊपर में ही रहेगा और उसके बाद में यहाँ डिस्प्ले और फिर एक फ्रेजनल लेंस यहाँ से जो है लाइट हमारे फ्रेजनल लेंस से होता हुआ डिस डिस्प्ले में जाएगा और डिस्प्ले से जो लाइट है वो निकलते हुए फिर से फ्रेजनल लेंस को पास करते हुए यहाँ इमेज रिफ्लेक्टर की तरह काम करेगा और यहाँ से जो है इस तरफ थ्रो करेगा जहाँ पर हम हमारा जो इमेज मैग्नीफायर है उसको सेट करेंगे और इस होल के थ्रू जो है हमारा इमेज वॉल पे इमेज क्रिएट करेगा। तो ये सारा चीज़ जो है सेटअप करना है। तो चलिए मैं इसका सेटअप कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर जो है मैंने अपना लाइट सोर्स जो एलईडी लाइट्स का सोर्स है उसको मैंने सेट कर दिया है, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो लाइट ऑन कर देते हैं। ठीक है, तो ये आप देख लीजिए लाइट सोर्स हमने यहाँ पर सेट कर दिया है। इसके बाद में जो है हमको ये फ्रेजनल लेंस है और इसको जो है सेट करना है यहाँ पर कुछ इस तरह से इसको फिक्स करेंगे हम। और एक फ्रिजनल लेंस जो है, एक और फ्रिजनल लेंस जो कि यहाँ पर होगा सेट सामने की तरफ कुछ इस तरह से। और इन दोनों के बीच में जो है, इन दोनों के बीच में हमको हमारा जो android phone है उसका जो डिस्प्ले हमने सेट किया है उस तरह से, तो ये जो है ये यहाँ पर सेट होगा इन दोनों के बीच में।
तो इस तरह से हमारा जो है सेटअप रहेगा। हमारा इमेज का रिफ्लेक्टर, फ्रेस्नेल लेंस, डिस्प्ले, उसके बाद में फिर फ्रेस्नेल लेंस, हमारा मिरर जो रिफ्लेक्ट करेगा, और यहाँ पर जो है हमारा लगेगा इमेज मैग्नीफायर सेट करना है। तो चलिए पूरा कंप्लीट करके आपको पूरा दिखा देता हूँ।